नमस्कार साथियों, मैं धीरज यादव आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बात करेंगे Competition Community की तरफ से की गई एक और नई पहल के बारे में। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि अब वर्दी दूर नहीं, यानी कि हमें जो इंतजार था, काफी इंतजार के बाद जो एसआई की पोस्ट हमें देखने को मिल रही है। तो आप सभी छात्र जिन्होंने भी इस पार्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है, उन सभी छात्रों के हित में Competition Community की तरफ से एक और इनिशिएटिव लिया गया है, जहां पे आपको इस कोर्स से संबंधित जो लेक्चर्स है वो बिल्कुल निःशुल्क प्रोवाइड कराए जाएंगे। क्लियर? तो आपको भी क्या करना है, हमारे साथ में जुड़कर अपने सपने को पूरा करना है। यानी कि अगर मैं बात करूं, कोई भी ऐसा छात्र जो किसी दूर गांव से बिलोंग करता हो, जो शहर तक नहीं आ सकता, जो किसी कोचिंग संस्थान में जा करके क्लासेस नहीं ले सकता, उन सभी छात्रों के लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके एग्जाम में। तो मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग उन सभी छात्रों तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं। आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे उन छात्रों की भी मदद हो सके जो किसी इंस्टीट्यूट में जाकर के या दूर शहरों तक जाकर के, अ, कोचिंग क्लासेस कंटिन्यू नहीं कर सकते। क्लियर? तो अब हम बात करेंगे यहाँ पे रीजनिंग की, यानी कि रीजनिंग का ये क्या होने वाला है, लेक्चर वन होने वाला है। अब रीजनिंग के लेक्चर वन में हम लोग क्या कुछ डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कोडिंग डिकोडिंग। कोडिंग डिकोडिंग क्यों डिस्कस करें, क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग को डिस्कस करने के बाद हम लोग अल्फाबेट से बनने वाले हर एक प्रश्न, फिर चाहे वो आपका एनालॉगी पर बेस्ड हो, फिर चाहे अल्फाबेट टेस्ट पर बेस्ड हो, या अगर मैं बात करूं आपका क्लासिफिकेशन या ऑड वन आउट, यानी कि अल्फाबेट से संबंधित जो भी आपके प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं और जो भी हम लोग यहाँ पे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे वो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न होंगे। क्लियर? कॉन्सेप्ट भी हम लोग डिस्कस करेंगे और आप यहाँ पे देखेंगे कि कितना आसानी से हम अगर यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग पढ़ रहे हैं तो उसको हम किन किन टॉपिक्स में क्या कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं, इसको भी हम लोग सीखेंगे। और साथ ही साथ एग्जाम में हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, कैसे स्मार्ट तरीके से हम क्वेश्चंस को बना सकते हैं, कैसे हम कम से कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी कि टाइम का जो मैनेजमेंट है वो भी हमें यहाँ पे सीखते हुए चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज के सेशन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे कोडिंग डिकोडिंग से। तो कोडिंग डिकोडिंग में हमें किन किन महत्वपूर्ण बातों को जानना आवश्यक होता है, इसके बारे में हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अल्फाबेटिकल कोडिंग। अल्फाबेटिकल कोडिंग की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली अल्फाबेट यानी कि लेटर्स की मैं बात करूं तो लेटर के फॉर्म में ही आपको कोड दिया गया होगा, लेटर के फॉर्म में ही आपको वर्ड भी गिवन होगा। क्लियर? इसके बाद अगर मैं बात करता हूं न्यूमेरिकल कोडिंग, तो यहाँ पे आपको क्या होता है, वर्ड गिवन होता है जिसमें आपके लेटर्स होते हैं और जो कोड होता है वो आपका नंबर्स के फॉर्म में देखने को मिलता है।
इसी प्रकार अगर मैं बात करूं कॉमन वर्ड कोडिंग या फिर चाइनीज कोडिंग, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अप्रोच के बारे में भी हम लोग जानेंगे कैसे हम लोगों को एग्जाम में बनाना होता है। सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग की बात करूं तो किसी एक वर्ड को दूसरे वर्ड के साथ में क्या किया जाता है, सब्स्टिट्यूट कर दिया जाता है, तो इस पर बेस्ड भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ मैं बात करूं सेल्फ कोडिंग, यानी कि अगर मैं बात करूं किसी पर्टिकुलर वर्ड की तो उसी के लेटर्स के केवल सीक्वेंस में आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर मैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो आपको कंडीशनल कोडिंग जो कि यहाँ पे हम लोग आज डिस्कस भी करेंगे, तो अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो बाइनरी कोडिंग, एडवांस कोडिंग, तो वेरियस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। लेकिन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। क्लियर? तो चलिए आगे देख लेते हैं कि और हमें किन-किन जानकारियों को एग्जाम में यूटिलाइज करना होता है इस टॉपिक से रिलेटेड प्रश्नों में। तो आगे की अगर मैं बात करूं तो फटाफट देख लेंगे यहाँ पे प्लेस वैल्यू ऑफ लेटर्स, यानी कि ए से लेकर के जेड तक के लेटर्स का स्थानीय मान, और इसके साथ साथ हमें क्या याद रखना होता है, अपोजिट लेटर्स यानी कि विपरीत अक्षर। जैसे ई का अपोजिट वी हो रहा है, एफ का अपोजिट यू हो रहा है, जी का अपोजिट टी हो रहा है, एच का अपोजिट एस हो रहा है। तो इस प्रकार से हमें हर एक लेटर के लिए क्या याद होना चाहिए, अपोजिट लेटर याद होना चाहिए, एज वेल एज हमें क्या याद होना चाहिए, place value of the letters, यानी कि अक्षरों का स्थानीय मान याद होना चाहिए, साथ ही साथ उनके विपरीत अक्षर भी हमें पता होने चाहिए। नोट करने वाली बात यहाँ पे क्या है कि आप किसी भी दो अपोजिट लेटर के स्थानीय मान का अगर योग करते हैं तो आपको योग हमेशा कितना दिखाई देगा, 27 दिखाई देगा। जैसे अगर मैं एल का अपोजिट ओ की बात करूं तो 12 प्लस 15 कितना हो रहा है, 27 हो रहा है। एम के अपोजिट एन की बात करें तो 13 प्लस 14 कितना हो रहा है, 27 हो रहा है। इसी प्रकार आई का अपोजिट आर 9 और 18 27 हो रहा है, जे का अपोजिट क्यू 10 और 17 27 हो रहा है। तो कोई भी आप अपोजिट लेटर उठाएंगे तो उनका जो सम होगा प्लेस वैल्यू का वो कितना निकल करके आएगा, 27। क्लियर? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं sum of the place value of opposite letter is always 27, यानी कि विपरीत अक्षरों के स्थानीय मान का योग सदैव कितना होता है, 27 होता है। तो आराम से इत्मीनान से आपको क्या करना है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्रीनशॉट लेकर के आप इसको रख सकते हैं। क्लियर? चलिए बात करेंगे आगे। तो यहाँ पे अपोजिट लेटर्स को याद करने के कुछ तरीके दिए गए हैं। जैसे ए का अपोजिट लेटर जे जेड होता है तो हम लोग इसको ए टू जेड से याद कर सकते हैं, बी को हम लोग बॉय से याद कर सकते हैं, सी को हम लोग क्रैक से याद कर सकते हैं, डी को हम लोग ड्यू से याद रख सकते हैं, और एल की अगर हम बात करें तो एल को हम लोग, ई को हम लोग लव से याद कर सकते हैं। जैसे कि एल का अपोजिट ओ हो जाएगा और ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। तो इस एक लेटर से आपको दोनों ही, इस एक वर्ड से आपको दोनों ही लेटर्स के क्या हो जाएंगे, अपोजिट लेटर याद हो जाएंगे, चाहे हम बात करें ई का अपोजिट, चाहे हम बात करें एल का अपोजिट। ठीक है, तो ई का अपोजिट हो जाएगा वी और एल का अपोजिट हो जाएगा ओ। एफ की अगर हम बात करें तो एफ का अपोजिट हम लोग यहाँ पे याद करेंगे फन से। जी का जीएसटी, जीटी रोड, जैसे आपको लगता है बेहतर आपको याद कर लेना है। एच का हनी सिंह, हरभजन सिंह, हिमांशु सिंह, जो आपको लगता है बेहतर आप उस तरीके से याद कर सकते हैं। आई का इंडियन रेलवे। जे के अपोजिट की अगर हम बात करें यहाँ पे तो जे का अपोजिट क्यू, जंगल क्वीन, के का अपोजिट कानपुर, कमला पसंद, जैसे लगता है वैसे याद करो। फिर एल का अपोजिट ओ, मैंने बताया कि लव, और एम का अपोजिट क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, जिसको हम लोग मैन से याद रख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल ये केवल एक तरीका है, जो बेस्ट अप्रोच है, जो आपका कमांड बनेगा वो क्वेश्चंस को बनाने से बनेगा। तो क्वेश्चन बनाते टाइम हम लोग अप्रोच यहाँ पे देखेंगे कि कैसे हम इन सभी बातों पर, यानी कि प्लेस वैल्यू की हम बात करें, अपोजिट लेटर्स की हम बात करें, या हम बात करें लॉजिक्स की, या हम बात करें पैटर्न्स की। आगे हम लोग पैटर्न्स भी डिस्कस करेंगे किस तरीके से पैटर्न पे आपके क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि आपको जानना आवश्यक होता है। और एक टॉपिक पर अगर हम प्रैक्टिस करते हैं तो उसके साथ साथ हम कितने और टॉपिक्स को कवर अप करेंगे ये भी आप यहाँ पे बनता हुआ देखेंगे। क्लियर? चलिए, तो ये हो गया प्लेस वैल्यू याद करने का कुछ तरीका। जैसे हम इजोटी से अगर बात करें तो यहाँ पे फाइव के मल्टीपल्स में आपको प्लेस वैल्यू वाले लेटर्स देखने को मिल रहे हैं, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। अगर हम बीस हमसे पूछा जाए तो हमें पता है बीस प्लेस वैल्यू होती है टी की, तो अगर हमसे एस की प्लेस वैल्यू पूछ जाए, पूछ ली जाए तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि हमें पता है कि टी के जस्ट पहले वाला लेटर होता है एस, यानी कि एस की प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइनटीन हो जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार यू की पूछ लेगा तो ट्वेंटी वन, डब्ल्यू की पूछ लेगा तो ट्वेंटी थ्री, यानी कि हमें कहीं ना कहीं प्रैक्टिस की जरूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका पांच के मल्टीपल में प्लेस वैल्यू ऑफ लेटर्स के लिए तरीका, और ये हो गया आपके तीन के मल्टीपल में प्लेस वैल्यू याद करने का तरीका, यानी कि सिफिलोरेक्स, ठीक है, C F I L O R U X, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें तो हमें यहाँ पे ध्यान देना होता है पैटर्न्स पर। कुछ पैटर्न्स के अंतर्गत यहाँ पे क्या होते हैं, कई बार हमसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, यानी कि जो लेटर्स का कोड होता है वो उनके सामने सामने ना देकर के पैटर्न्स को फॉलो करता है। तो पैटर्न को भी थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे जानेंगे। तो यहाँ पे आप वेरियस पैटर्न्स को बनता हुआ देख पा रहे हो। तो पैटर्न का मतलब क्या है, तो पैटर्न की अगर मैं बात करूं, मान लेते हैं हमने यहाँ पे ले लिया स्मार्ट, क्लियर, और हमने ले लिया एक वर्ड बोर्ड। तो स्मार्ट के लिए अगर मैं कोड की बात करूं तो मान लीजिए आपसे बोला जाता है in a certain code language smart is written as H N Z I और यहाँ पे G, clear, then what will be the code for board, clear. बोलेगा in a certain code language smart is written as, तो आप यहाँ पे देखोगे कि क्या लग रहा है यहाँ पे, एस का अपोजिट लेटर एच, एम का अपोजिट लेटर एन, ए का अपोजिट लेटर जेड। ये तो हो गया सामने सामने, लेकिन यही क्वेश्चन अगर आपसे इस प्रकार से पूछ लेता, in a certain code language smart is written as H N Z I और जी, तब आपको क्या करना पड़ता, तब आप देखते कि यहाँ पे अपोजिट लेटर का लॉजिक तो लग रहा है लेकिन एक पैटर्न को फॉलो करता हुआ लग रहा है। तो इसी प्रकार से वेरियस तरीके के पैटर्न्स होते हैं जहां पे आपको अलग अलग लॉजिक के तहत क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये हो गई बात पैटर्न की। थोड़ा सा हम लोग लॉजिक के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। लॉजिक की अगर हम बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये अपोजिट लेटर आपको यहाँ पे लॉजिक के तौर पे देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार से आपको एडिशन यानी कि एस के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको टी देखने को मिल सकता था, एम के बाद यहाँ पे आपको एन देखने को मिल सकता था, ए के बाद बी देखने को मिल सकता था, आर के बाद एस देखने को मिल सकता था, टी के बाद यू देखने को मिल सकता था। तो ये हो गया लॉजिक किसका, एडिशन का। इसी प्रकार से इसके प्रीवियस लेटर की अगर हम बात करें तो आपको सब्ट्रैक्शन का लॉजिक भी देखने को मिल सकता है। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं तो sum of the digits of place value important है, ध्यान दीजिएगा। Sum of the digits of place value either as whole और इन यूनिट डिजिट, यानी कि अक्षरों के स्थानीय मान के अंकों का योग। जैसे इसकी प्लेस वैल्यू होती है 19 तो 9 एक हो जाएगा 10, तो 10 के लिए हम यहाँ पे जे भी लिख सकते थे। और अगर इसको हम यूनिट डिजिट में कन्वर्ट करेंगे, एक और जीरो को अगर हम मिलाएंगे तो एक बनेगा, तो यहाँ पे हम इसका कोड ए भी लिख सकते हैं। यानी कि अक्षरों के स्थानीय मान के अंकों के योग के साथ भी आपको लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे सकता है। क्लियर। इसी प्रकार से अगर हम बात करें इनके स्थानीय मान के अंकों का मल्टीप्लाई भी आपको देखने को मिल सकता है। जैसे यहाँ पे एस की प्लेस वैल्यू 19 है तो 9 मल्टीप्लाइड बाई 1 यानी कि 9 1 9, प्लेस वैल्यू किसका होता है, आई का होता है। एम की अगर हम बात करें 3 1 3, प्लेस वैल्यू किसका होता है, सी का होता है। तो अलग अलग तरीके से आपको देखने को मिल सकता है। इनके डिफरेंसेस पर बेस्ड भी आपको लॉजिक देखने को मिल सकता है। जैसे एस के लिए अगर मैं बात करूं, एस की प्लेस वैल्यू 19 है तो इसके लिए कोड आपको 8 यानी कि एच देखने को मिल सकता है, क्योंकि 9 और 1 के डिफरेंस की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे हमको 8 बनता हुआ दिखाई देगा, जो कि प्लेस वैल्यू होती है किसकी, एच की। क्लियर। तो वेरियस लॉजिक के तहत यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं। जरूरत है तो हमें प्रैक्टिस करने की, उन लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर होने की। अगर उन लॉजिक्स के साथ में हमारी जान पहचान, हमारी दोस्ती रहेगी तो एग्जाम में हमें प्रश्नों को बनाने में कठिनाई नहीं होगी, क्योंकि पहले ही हम क्या होंगे, लॉजिक्स के साथ में परिचित होंगे। क्लियर। चलिए, और आप में से मोस्टली तो छात्र ऐसे होंगे जो हमारे साथ ऑलरेडी सेशन में जुड़े हुए हैं। एसएससी की हम बात करें या अलग से जो भी यहाँ पे प्रोग्राम्स आपको यूट्यूब के माध्यम से प्रोवाइड कराए जा रहे थे, तो उन सभी प्रोग्रामों में बहुत सारे क्वेश्चंस की हम लोगों ने ऑलरेडी चर्चा करी, जहां पे आपको नए नए तरीके के लॉजिक्स देखने को मिलते हैं। और लेटेस्ट एग्जाम की अगर हम बात करें तो लेटेस्ट एग्जाम से जुड़े हुए प्रश्नों की भी हम लोग चर्चा करते आ रहे हैं। इसी कड़ी में क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम भी Competition Community की तरफ से एक और पहल आप सभी विद्यार्थियों के लिए है, जिससे आप अपनी कंटिन्यूटी को बरकरार रख सकें। क्लियर। तो चलिए फिलहाल हो गई बेसिक बात है। अब हम आते हैं यहाँ पे प्रश्नों पर और स्मार्ट अप्रोच की बात करते हैं कि एग्जाम में अगर इस प्रकार से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। प्रश्न की अगर हम बात करें तो तेलंगाना पुलिस एसआई 2018 में पूछा गया प्रश्न है। अगर हम सीजीएसआई की बात करें तो 2012 के बाद से आपको पेपर देखने को नहीं मिला है। क्लियर। तो अगर हम बात करें यहाँ पे अलग अलग स्टेट के एसआई से रिलेटेड या अगर हम कांस्टेबल से रिलेटेड एग्जाम की बात करें या जेल पुलिस से रिलेटेड एग्जाम की बात करें, एसएससी से रिलेटेड एग्जाम की बात करें, जहां से फॉर्मेट उठाया जा सकता है, जिस फॉर्मेट पे आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन सभी स्टेट एग्जाम्स को हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, कवर अप करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो अगर हम बात करें प्रश्न की, अप्रोच ध्यान दीजिएगा, अप्रोच बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप अप्रोच सही रखते हैं तो आप क्वेश्चन को चुटकियों में आसानी से बना सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे प्रश्न को समझते हैं। प्रश्न में बोला जा रहा है कूट में अंग्रेजी वर्णमाला के प्रत्येक स्वर को चक्रीय रूप से उसके अगले स्वर के रूप में कूटित किया जाता है। जैसे अगर हम बात करें वॉवेल्स की तो वॉवेल्स होते हैं A E I O U. Clear. फिर आगे की अगर हम बात करें, यानी कि अगर ए है तो उसका कोड क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ई है तो उसका कोड हो जाएगा आई, आई है तो उसका कोड हो जाएगा ओ, और ओ है तो उसका कोड क्या हो जाएगा, यू. ठीक है, आगे की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बोला क्या जा रहा है, और प्रत्येक व्यंजन को चक्रीय रूप से उसके अगले तीसरे व्यंजन के रूप में कोडित किया जा रहा है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें, मान लेते हैं एच की, तो एच का अगला तीसरा व्यंजन, तो एच के बाद क्या आता है, आई को नहीं कंसीडर करना है, ध्यान देना आई क्या है, वॉवेल है, हम केवल व्यंजन की बात करें और यहीं पे हम मिस्टेक करते हैं, तो आई को छोड़ देना है। तो फिर क्या बचेगा, जे के एल, यानी कि एच का कोड हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, एल लिखेंगे। तो इस प्रकार से हमें क्या करना है, इंटरचेंज करते चलना है। वॉवेल्स का कैसे करना है और कॉन्सोनेंट्स का कैसे करना है ये मैंने आपको बता दिया। क्लियर, ये आपको एग्जाम्पल भी यहाँ पे दिया गया है। फिर अगर हम बात करें तो विकूट के लिए व्युत्क्रम प्रक्रिया का उपयोग करेंगे, यानी कि अगर हमें क्या दिया गया है, कोड दिया गया है और वर्ड पूछा गया है, तो इसी का हम क्या करेंगे, रिवर्स पैटर्न को फॉलो करेंगे। यानी कि हम क्या करेंगे, ऑप्शन से यहाँ पे डायरेक्ट निकालेंगे। मैं अप्रोच की चर्चा करूंगा, तो अप्रोच बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर, तो ये हो गई बात प्रश्न की। ठीक है, अब हम आते हैं यहाँ पे, ये इंस्ट्रक्शन मिल गया, अब हम आते हैं सीधे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो पूछा है the code word for block is, block के लिए जो कोड वर्ड होगा वो क्या होगा। तो मैं चाहता हूं कि पहले आप लोग इसमें अपना अप्रोच लगा लीजिए और फिर जो तरीका मैं यहाँ पे बता रहा हूं उस तरीके से आप बताइए क्वेश्चन बनाने में मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, बिल्कुल आपको मजा आना चाहिए, आपको एंजॉय करते हुए सेशन को पढ़ना है, बिल्कुल भी लोड नहीं लेना है, बर्डन नहीं होने देना है। ठीक है, देखो बिल्कुल आराम से चुटकियों में कैसे मजे लेते हैं हम क्वेश्चन को बनाएंगे। वॉवेल के लिए हमें क्या करना था, अगले वॉवेल को कंसीडर करना था कोड के तौर पे। ओ क्या है यहाँ पे, तीसरा वॉवेल है, इट मींस हम चौथे वॉवेल को कंसीडर करेंगे, तो ओ की जगह पे क्या आ जाएगा, सॉरी ओ आपका क्या है, चौथा वॉवेल है, तो इसकी जगह हम क्या करेंगे, तीसरा लेटर है और वॉवेल की बात करें तो चौथा वॉवेल है, तीसरा लेटर जो कि एक वॉवेल है ओ, इसका अगला वाला वॉवेल कौन सा होता है, तो होता है यू. जहां पे भी हमें बीच में यू दिखाई दे जाए तीसरे नंबर पे, वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हमें पूरा का पूरा बनाने की जरूरत ही नहीं। ये होता है कि स्मार्ट अप्रोच, मेहनत तो सब करते हैं, स्मार्ट तरीका सीखिए क्वेश्चंस को बनाने का। फिर एग्जाम आप कोई भी दे रहे हो, बैंक का दे रहे हो, एसएससी का दे रहे हो, रेलवे का दे रहे हो, कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे फिर वो एसआई का ही एग्जाम क्यों ना हो, टाइम को लेकर के आपको किसी तरीके का बर्डन नहीं महसूस होने वाला। ठीक है, समझ में आया कैसे किया हम लोगों ने, हमने केवल वॉवेल को कंसीडर किया, हमें कॉन्सोनेंट पे जाने की आवश्यकता पड़ी ही नहीं। ठीक है, इसी प्रकार से बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की।
The code for the word army, army के लिए हमसे कोड पूछा गया, ए का हो जाएगा ई, एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है, आंख बंद करके ऑप्शन में मार्क करके चले, बाकी के ऑप्शन को आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। विद इन सेकंड चुटकियों में आप क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें एक मिनट में पांच प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। इस इंस्ट्रक्शन या अगर हम बात करें इस इंफॉर्मेशन के आधार पर आपको पांच क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की, H I P L O, I के बाद क्या मिलेगा हमें, आई के बाद मिलेगा ओ और ओ के बाद मिलेगा यू। तो आई के जगह पे देख लो ओ किसमें दिया है, केवल और केवल एक ही विकल्प में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में। दैट्स इट, खत्म विद इन सेकेंड, ठीक है। लेकिन अब समझिए यहां पे अगर ये वर्ड दिया होता तो जल्दीबाजी में कई बार मिस्टेक भी हम करते हैं, ठीक है ना। अगर ये वर्ड दिया होता तो खत्म, आंसर लगा के आगे बढ़ जाते। लेकिन पेशेंस भी आपको रखना है, किन चीजों में रखना है, इंस्ट्रक्शन को पढ़ने में। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो पूछा है the word for the code as HIPLO is, यानी कि इस बार क्या दिया गया आपको, कोड दिया गया है और आपको बताना है वर्ड। तो ध्यान दीजिए, करना कुछ नहीं, हमें क्या करना है, इसी प्रक्रिया को रिवर्स ऑर्डर में फॉलो कर देना है। कैसे कर देना है, तो आई है तो आई के पहले वाला वॉवेल किसमें आया होगा, वर्ड में आया होगा, और आई के पहले वाला वॉवेल क्या होता है, ई होता है, जो कि आपको केवल और केवल एक ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो चुटकियों में खत्म करना, बनाना, लेकिन इंस्ट्रक्शन एक बार जरूर देख लेना, क्योंकि आप जल्दबाजी में कई बार ये मिस्टेक्स कर जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान क्या देना था कि इस बार हमसे पूछा गया था वर्ड। चलिए बढ़ते हैं आगे। आगे की अगर मैं बात करूं, the code for the word, यानी कि इस बार क्या बताना है, कोड बताना है। J N T U H, यानी कि यू के बाद क्या आएगा, ए आएगा। ए कहाँ दिया गया आपको, सेकंड लास्ट लेटर के तौर पे ऑप्शन नंबर ए में, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस बार हमें कोड बताना था, इससे पहले हमें क्या बताना था, वर्ड बताना था। The word for the code, इस बार फिर से हमें क्या बताना है, वर्ड बताना है, ठीक है। यानी कि आई आया तो इससे पहले ई आया होगा, जो कि हमें दो विकल्पों में देखने को मिल रहा है। अब वी की अगर हम बात करें तो वी क्या होगा आपका, तीसरा कॉन्सोनेंट होगा। तो अगर हम आर की बात करें तो आर के बाद क्या मिलेगा, एस मिलेगा, टी मिलेगा, फिर यू को हटा दीजिए, फिर क्या मिलेगा, वी मिलेगा। यानी कि रेड के लिए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। जबकि अगर आप एस की बात करते हैं तो देखो एस के बाद तीसरा कॉन्सोनेंट कौन सा मिलेगा, टी, फिर आपको मिलेगा यहाँ पे वी और फिर मिलेगा आपको डब्ल्यू। जबकि आर की अगर हम बात करें तो आर के बाद मिलेगा एस, टी और वी, यानी कि तीसरा आपका कॉन्सोनेंट क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। तो ये आंसर किसके लिए हो गया, रेड के लिए। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न पर। यूपी जेल पुलिस 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, in a certain code if phone is कोडेड एज। तो देखो यहाँ पे मैं कुछ प्रश्नों के लिए अप्रोच की बात कर रहा हूँ, तो अप्रोच आपको कैसे यहाँ पे प्रैक्टिस करना है, कैसे आपको सीखना है, कैसे आपको बेहतर कमांड बनानी है, ये आप यहाँ पे इस अप्रोच से समझ सकते हैं। तो अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो आपको इस प्रकार से लिख लेना है, F O N E phone, जिस जो वर्ड आपसे जिसके लिए कोड दिया गया है, यानी कि एफ आर एस एल और क्यू। क्लियर। अप्रोच केवल आप देख लीजिए, 16 हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 15 हो जाएगा, 14 हो जाएगा, 5 हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 18 हो जाएगा, 19 हो जाएगा, 12 हो जाएगा और 17 हो जाएगा। प्लेस वैल्यू एक बार याद हो गई, सब बातें आपको पैटर्न वैटर्न आपके दिमाग में एकदम फीड हो जाएगा, तो आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जब तक ये बातें आपके दिमाग में फीड नहीं होती हैं तब तक आपको क्या करना है, इस पर बेहतर तरीके से अभ्यास करते रहना है, जिससे कि आपके दिमाग में ये डाटा बेहतर तरीके से फीड हो सके। ठीक है, अब हम बात करेंगे यहाँ पे लॉजिक की। लॉजिक की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आ जाते हैं मिड एलिमेंट पे। यहाँ पे आपको क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है, 15 से 19 यानी कि प्लस का 4। यहाँ पे आप देखेंगे तो 8 से 18 यानी कि प्लस 10 और यहाँ पे 16 से 6 यानी कि माइनस 10। तो कह सकते हो कि यहाँ पे हमने क्या किया, माइनस 10 किया और यहाँ पे हमने क्या किया, प्लस 10 किया। तो ध्यान देना होगा कि एक वैलिड पैटर्न को फॉलो करता हुआ होना चाहिए। 14 से 12 हो रहा है यहाँ पे, तो हम क्या कर रहे हैं, माइनस का 2 कर रहे हैं, और 5 से 17 हो रहा है तो हम प्लस का 12 कर रहे हैं, यानी कि एक वैलिड पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और जब एक वैलिड पैटर्न सामने सामने बनता हुआ दिखाई नहीं देगा तो हमें क्या कर लेना है, हमें वहां पे पैटर्न्स को अप्लाई करके देख लेना है। तो पैटर्न्स की मैंने ऑलरेडी चर्चा की हुई है आप लोगों के साथ कि वेरियस तरीके से पैटर्न पर बेस्ड भी लॉजिक आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, अब अगर हम यहाँ पे देखें पैटर्न को फॉलो करते हैं तो 16 प्लस 2 18 और 8 माइनस 2 6, यानी कि यहाँ पे हमने किया माइनस दो और यहाँ पे हमने किया प्लस दो, यहाँ पे हमने किया प्लस चार। आगे की अगर हम बात करें तो 14 में 3 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा, और 5 में अगर हम यहाँ पे 7 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। यानी कि ये भी आपका एक वैलिड पैटर्न फॉलो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और हम क्या करते हैं फिर एग्जाम में हम परेशान हो जाते हैं। ठीक है, तो करना क्या है, आपको केवल केवल प्रश्नों की प्रैक्टिस करना है। ये नहीं कि मैं डायरेक्ट एक बार में रट करके आपको यहाँ पे एग्जाम में ये चीज़ें हो सकते हैं, ये हर्डल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना है ये भी समझ लीजिए। क्यों मैं यहाँ पे इतने तरीके से इतने बार आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि जनरली आप क्या-क्या गलतियां करते हैं। ऐसे सिचुएशंस में हम कई बार कसम खा के बैठ जाते हैं, या तो आज प्रश्न रहेगा या तो आज हम रहेंगे। तो प्रश्न तो रहेगा लेकिन आप क्या हो चुके होंगे, रेस से बाहर हो चुके होंगे। तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए आपको क्या करना होता है, विद इन टाइम अगर आपका प्रश्न बन रहा है तो ठीक है, नहीं बन रहा है तो आप बाकी के प्रश्नों को हल करेंगे और लास्ट में उसमें टाइम देंगे ठंडे दिमाग से, कूल माइंड से। क्योंकि अगर आपने ज़्यादा समय इसमें खपा दिया तो जो बचे हुए नंबर ऑफ क्वेश्चन है उसका भी प्रेशर कहीं ना कहीं आपको एग्जाम में गलतियां करने पर मजबूर कर देता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं इसके वास्तविक लॉजिक पर।
चलिए अगर हम बात करें यहाँ पे प्लेस वैल्यू की, ठीक है, तो करना क्या था, पैटर्न तो बन रहा है, यानी कि ये भी पैटर्न नहीं बना, वो भी पैटर्न नहीं, तो अगर आपको क्या है प्रश्नों की प्रैक्टिस है ना, तो आप इसको देखते ही बना सकते थे। इवन आपको ये प्लेस वैल्यू भी लिखने की जरूरत नहीं थी। कैसे, बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। पाँच है, पाँच के आसपास के नंबर आपको यहाँ पे छह दिखाई दे रहा है, चौदह है, चौदह के आसपास के नंबर की अगर हम बात करें तो चार आपको यहाँ पे अट्ठारह दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बारह दिखाई दे रहा है, ठीक है। सोलह से सत्रह देखिए, पाँच से छः, सोलह से सत्रह, इसको और प्रॉपर बना देता हूँ। देखो ये हो गया सोलह से सत्रह, ये हो गया पाँच से छः। बाकी अगर आप देखेंगे तो आठ से बारह, चौदह से अट्ठारह और पंद्रह से उन्नीस, यानी कि यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है, यहाँ पे आपका प्लस वन हो रहा है, यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर और यहाँ पे प्लस फोर। बताओ ये एक वैलिड लॉजिक है या नहीं है? तो ये तरीके कैसे आएंगे, जब आप प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे, जब आप प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। एग्जाम में गलतियां करेंगे, एक बार दो बार ट्राई किए नहीं बना तो वहां पे पैनिक होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये चीजें आपको कैसे आएंगी, अभ्यास से आएंगी, जो कि आप देखते ही यहाँ पे क्या कर पाएंगे, प्रश्नों को बना पाएंगे। क्लियर? चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगेन आपको यूपी जेल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। प्रश्न की अगर हम बात करें तो बोला है, अब देखो अब प्रश्न को इस बार हम लोग एक तरीके की बात कर लिए कि कैसे बनाना है। ये हो गया था आपका तरीका, किस तरीके से हमने वर्ड लिखा, वर्ड का कोड लिखा और उसके बाद जिसके लिए पूछा गया उसको बनाएंगे। डायरेक्ट भी देख करके आप बना सकते हैं अगर आपकी इन बातों पर बेहतर तरीके से कमांड है तो। कैसे, डी और ई की बात करें तो डी और ई आपको एज इट इज दिखाई दे रहे हैं, एस की बात करें तो एस की जगह पे ए दिखाई दे रहा है, के की बात करें तो के की जगह पे आपको यहाँ पे बी दिखाई दे रहा है। अब क्या आप डायरेक्ट यहाँ पे जज कर पाएंगे? तो बिल्कुल कर पाएंगे। कैसे कर पाएंगे? जब भी मैंने कहा कि जो सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाले लेटर हैं वो आपको एज इट इज दिखाई दें, जब भी आपको सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाले लेटर एज इट इज दिखाई दें तो वहां पे लॉजिक की जब हम चर्चा करेंगे तो समझ लेना वहां पे लॉजिक क्या लगता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। Sum of the digits of place value, difference of the digits of place value, इस प्रकार से आपको लॉजिक्स बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। या फिर जब आपको कोड में सभी के सभी लेटर्स एक single digit letter, single digit place value वाले लेटर दिखाई दें, जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पे चार, पाँच, एक और दो, सभी क्या है, सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाले लेटर हैं, तो यहाँ पे जो लॉजिक है वो क्या हो सकता है, sum of the place value of letters हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें लॉजिक की तो वही आपको बनता हुआ दिखाई देगा। तो तरीके दो थे, एक तो आप क्या करते हैं इस तरीके से यहाँ पे लिखते ग्यारह और इसकी प्लेस वैल्यू की बात करें तो डी ई ए और बी, यहाँ पे प्लेस वैल्यू की बात करें तो चार, पाँच, एक और दो।
अब यहाँ पे आप जा करके जज करते, लॉजिक लगाते, प्लस माइनस करते, तो यहाँ तो हो ही नहीं रहा, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है। मैंने बताया कि ऐसी सिचुएशन में आपको कैसे यहाँ पे अप्रोच करना है। आपको क्या करना है, बेहतर तरीके से प्रैक्टिस करनी है जिससे आपकी कमांड बेहतर हो सके। तो यहाँ पे आप देखेंगे 19 में डिजिट्स हैं आपकी 1 और 9, इन दोनों का सम करेंगे तो बनेगा 10, और फिर से इन दोनों का सम करेंगे तो बनेगा 1। एक प्लेस वैल्यू होती है किसकी, ए की। के की प्लेस वैल्यू 11 है, 1 प्लस 1 करेंगे बनेगा 2, प्लेस वैल्यू किसकी होती है, बी की। लॉजिक क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। तो सिचुएशन कैसे टैकल करना है, एग्जाम में कैसे बनाना है, डायरेक्ट हम देख करके क्वेश्चन को कैसे बना सकते हैं, हर एक बात पे हम लोग यहाँ पे डिटेल में चर्चा करेंगे। पूछा गया प्रश्न की अगर हम बात करें तो P की प्लेस वैल्यू होती है 16, 6 1 7, देखने को मिलेगा हमें G, एक ऑप्शन हो गया एलिमिनेट। R की होती है 18, 8 1 9, देखने को मिलेगा I, यानी कि ये दो ऑप्शन भी क्या हो गया एलिमिनेट, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये अप्रोच आपका होना चाहिए। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न पर और सीधे यहाँ पे हम प्रश्न बनाना सीखेंगे। सीधे प्रश्न की बात करें तो एस है, एस की जगह अगर हम यू को देखें तो प्लस टू, टी की प्लेस वैल्यू बीस, वी को देखें तो प्लस टू, ए की प्लेस वैल्यू एक, सी को देखें तो प्लस टू, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें क्रिकेट की तो सी की प्लेस वैल्यू तीन, प्लस टू करोगे तो पांच, ई देखने को मिलेगा, option number A cancel, option number D cancel. इसके बाद अगर हम बात करें आर की तो आर की प्लेस वैल्यू अट्ठारह, बीस देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। विद इन सेकंड चुटकियों में आप सॉल्व कर सकते हैं। तो दोनों ही तरीके मैंने आपको बताए। अप्रोच जब तक कमांड नहीं हो, हो जाती, पैटर्न जब तक आपको बेहतर तरीके से समझ में नहीं आता, लॉजिक जब तक आप वेरियस लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर नहीं हो जाते। गलतियां करिए, खूब करिए, ठीक है। बिल्कुल ऐसा नहीं कि कोई दिमाग में मंत्र मार दिए और कोई ऐसी जड़ी बूटी बना के घोल के पी लिया और हो गया, ऐसा नहीं होता। ये प्रैक्टिस से आता है। प्रैक्टिस आपको निरंतर करते रहना है, गलतियां आपको करते रहना है और गलतियों से आपको सीखते रहना है, ठीक है। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, मंकी के लिए यहाँ पे कोड दिया गया है एक्स। अब देखो मैंने कहा डायरेक्ट ही बनाना है। डायरेक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें एम का कोड देखने को मिल रहा है तेरह और एक्स की प्लेस वैल्यू होती है कितनी, चौबीस। तो सामने सामने से बेहतर है कि हम क्या करें, यहाँ पे कोई ऐसा लेटर ढूंढें जो 24 की प्लेस वैल्यू के आसपास का लेटर हो और वो लेटर हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है वाई। वाई की प्लेस वैल्यू होती है 25 जो कि लास्ट लेटर है और यहाँ पे फर्स्ट लेटर है आपका 24। सेकंड लास्ट लेटर है 5, सेकंड लेटर यहाँ स्टार्टिंग से है 4, थर्ड लेटर है वहाँ पे 11, यहाँ पे है 10, फोर्थ लेटर है वहाँ पे 14, यहाँ पे 13, फिफ्थ लेटर है वहाँ पे 15 और यहाँ पे 14 और यहाँ पे है 13 और यहाँ पे 12। यानी कि आपको समझ में आ गया होगा लॉजिक करना क्या था। फर्स्ट का इंटरचेंज लास्ट के साथ करके आपको एक पैटर्न को फॉलो करना था। नंबर ऑफ लेटर्स कितने थे, 6, तो नंबर ऑफ लेटर्स 6 थे, तो आपको ये पैटर्न यहाँ पे क्या करना था, ड्रॉ कर लेना था। यानी कि इसका इंटरचेंज इसके साथ, इसका इंटरचेंज इसके साथ, इसका इंटरचेंज इसके साथ, इसका इंटरचेंज इसके साथ, इसका इसके साथ और इसका इसके साथ। इस पैटर्न में आपको क्या करना था, यहाँ पे सभी लेटर्स के प्रीवियस लेटर लिख देना था या फिर माइनस वन लिख देना था, ठीक है। बात करेंगे पूछे गए वर्ड की, तो आर माइनस वन करोगे तो क्या मिलेगा, अट्ठारह में से घटाओगे तो मिलेगा सत्रह, यानी कि ये ऑप्शन कैंसिल, ये option cancel. Second letter check नहीं करते, सीधे सीधे थर्ड वाले पे आ जाते हैं। थर्ड वाले में क्या करोगे, सात में से एक घटाओगे तो छह मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो ये अप्रोच आपको रखना है आपके एग्जाम में, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है if in a certain code language parent is written as B D F G J K, यानी कि पी की अगर मैं बात करूं तो पी की प्लेस वैल्यू होती है सोलह और यहाँ पे देखने को मिल रहा है हमें बी जिसकी प्लेस वैल्यू होती है दो। फिर अगर मैं ए की बात करूं तो ए की प्लेस वैल्यू होती है एक और हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पे डी जिसकी प्लेस वैल्यू होती है चार। आर की बात करें तो प्लेस वैल्यू होती है अट्ठारह और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है छह, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें तो सीधा सीधा तो हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और ऐसी सिचुएशन में हमें करना क्या होता है समझिए। देखो अभी एक और आप गलतियां क्या करते हैं एग्जाम में, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। चलो आप क्या करोगे, आप यहाँ पे लिखोगे बाकायदे वर्ड, क्योंकि सर सर ने ही तो बताया अप्रोच हमें ऐसे फॉलो करना है। तो आप लिखोगे यहाँ पे पेरेंट और फिर आप लिखोगे यहाँ पे बाकायदे पेरेंट का कोड और फिर यहाँ लिखोगे आप प्लेस वैल्यू पाँच चौदह बीस ग्यारह दस सात छः चार दो, ठीक है। और फिर लग जाओगे लॉजिक लगाने, दुनिया भर का पैटर्न बनाने। तो एक और विशेष बात को यहाँ पे आपको गांठ बांध के रख लेना है, जब भी इस प्रकार का प्रश्न हमें देखने को मिले और लॉजिक हमें ना समझ में आ रहा हो या लॉजिक हमें समझ में आए, उससे पहले हम क्या करेंगे, यह जांच लेंगे कि जिस वर्ड के लिए हमसे कोड पूछा गया है, जैसा कि कोड हमसे यहाँ पे पूछा गया इसके लिए रीप्रिंट के लिए। और जब हम बात कर रहे हैं पूछे गए वर्ड के कोड के लिए, तो क्या जिस वर्ड के लिए हमसे कोड पूछा गया है उस वर्ड का निर्माण हम ऊपर दिए गए शब्दों के अक्षरों का इस्तेमाल करके कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। पेरेंट की अगर हम बात करें तो देखो पेरेंट में यहाँ पे आपको कौन कौन से लेटर मिल जाएंगे, एक तो पी मिल जाएगा, फिर ई मिल जाएगा, आर मिल जाएगा, एन मिल जाएगा, टी मिल जाएगा, केवल बचा क्या आई, और आई आपको मिल जाएगा चिल्ड्रन से। यानी कि चिल्ड्रन और पेरेंट की अगर हम बात करें, इन दोनों के लेटर्स को अगर हम यूटिलाइज करें तो हमें क्या मिल जाएगा, रीप्रिंट मिल जाएगा। अब अगर हम चिल्ड्रन और पेरेंट में कॉमन एलिमेंट ढूंढें तो हमें एन दिखाई दे रहा है, यहाँ भी एन दिखाई दे रहा है, यहाँ भी एन, यहाँ पे सेकंड लास्ट एलिमेंट है तो सेकंड लास्ट का कोड यहाँ पे जे दिखाई दे रहा है, एन यहाँ पे लास्ट एलिमेंट है तो लास्ट एलिमेंट का कोड हमें जे दिखाई दे रहा है। तो बात समझ में आ गई होगी कि करना क्या था। यहाँ पे लॉजिक ढूंढने से पहले यह बात हमें जांच लेनी होती है कि जिस शब्द का कोड हमसे पूछा गया है उस शब्द का निर्माण हम दिए गए शब्दों के अक्षरों का उपयोग करके कर सकते हैं अथवा नहीं। तो यहाँ पे अगर हम आर की बात करें तो आर यहाँ पे थर्ड एलिमेंट है, आर यहाँ पे फर्स्ट एलिमेंट है, तो आर के लिए थर्ड जो आपका लेटर दिया गया है एफ दिया गया है, यानी कि एक ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। सेकंड लेटर को चेक नहीं करना है, थर्ड लेटर को चेक नहीं करना, सीधे आ जाएंगे फोर्थ लेटर पे। फोर्थ लेटर की बात करें तो आर दिया गया है अगेन, और आर का कोड हमें पता है क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका एक ऑप्शन और हो गया एलिमिनेट। अब इन दोनों में हम चेक करेंगे कौन सा लेटर, लास्ट लेटर चेक कर सकते हैं या सेकंड लास्ट लेटर हम चेक कर सकते हैं। लास्ट लेटर की बात करें तो टी यहाँ पे भी है, टी यहाँ पे भी है, यानी कि लास्ट में आपको कोड देखने को मिलेगा के, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो ये हो गया अप्रोच, ये हो गया तरीका कि कैसे आपको एग्जाम में कम से कम एफर्ट में, कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस कैसे बनाने हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। In a certain code language arise is written as C U M X K, ठीक है। अराइज की अगर हम बात करें तो एक ही प्लेस वैल्यू एक यहाँ पे देखने को मिल रहा है, सी जिसकी प्लेस वैल्यू तीन यानी कि प्लस टू। आर की बात करें तो अट्ठारह यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इक्कीस यानी कि प्लस थ्री। आई की बात करें तो प्लेस वैल्यू नौ देखने को मिल रहा है, एम यानी कि प्लस फोर। यानी कि लॉजिक की बात करें तो plus two plus three plus four इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है। फिर आपको देखने को मिल रहा है प्लस फाइव, फिर आपको देखने को मिल रहा है प्लस सिक्स। पूछा किसके लिए गया? पूछा गया है वर्ड के लिए, तो प्लस टू से शुरुआत करेंगे तो तेईस दो पच्चीस यानी कि सबसे पहले मिलेगा वाई जो कि आपको सभी में देखने को मिल रहा है। फिर पंद्रह तीन मिलेगा अट्ठारह जो कि आपको केवल और केवल दो ऑप्शन में देखने को मिल रहा है। फिर अट्ठारह चार की बात करें तो हो जाएगा बाईस जो कि आपको केवल केवल ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया लॉजिक, ये हो गया प्रश्न को बनाने का तरीका। कब बना पाएंगे? जब आपको क्या होगा, अच्छा बहुत सारे ऐसे भी छात्र होंगे जो फर्स्ट टाइम जुड़े होंगे, बहुत सारे ऐसे भी छात्र हैं जो ऑलरेडी एसएससी, अगर हम सीएचएसएल सीजीएल प्रोग्राम की बात करें तो वहां से हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, तो उनका बेहतर तरीके से कहीं ना कहीं आ, सभी टॉपिक्स पर अभी कमांड हो चुका है, ठीक है। तो जो भी छात्र स्टार्टिंग में नहीं पढ़े हुए हैं, जिन जिन्होंने बेसिक कॉन्सेप्ट को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखा हुआ, तो उन्हें अभी फिलहाल क्या करना है, उन्हें कॉपी पेन पे जो भी मैंने इनिशियली आपको बातें बताई थी उन्हें नोट डाउन करके बैठना है हर एक प्रश्न को सॉल्व करने के लिए। आप वीडियो को पॉज करेंगे, इत्मीनान से आराम से प्रश्न को बनाएंगे और पैनिक नहीं होना है, टेंशन नहीं लेना। मैंने बताया कि ये चीज़ें कैसे आती हैं, प्रैक्टिस से आती हैं और आपको हमारे साथ अपनी पढ़ाई की निरंतरता को बना करके रखना है, हमारे साथ जुड़े रहना है। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे पेंसिल का कोड हमें दिया गया है 59। तो मैंने आपको बताया था न्यूमेरिकल कोडिंग, जहां पे आपको वर्ड के बदले नंबर एज अ कोड देखने को मिलते हैं। तो ऐसे में हमारे लॉजिक, हमारे अप्रोच क्या क्या होने चाहिए, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, sum of the place value के लॉजिक पर जाना होता है। यानी कि पेंसिल की अगर हम बात करें तो फटाफट से इसकी प्लेस वैल्यू, ठीक है, प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो 16 5 21 14 35, 35 और 12 47, 47 और 12 की बात करें तो 59, यानी कि सम कितना आ रहा है 59। क्लियर? यानी कि यहाँ पे सीधे सीधे आपको लॉजिक देखने को मिल रहा है सम ऑफ प्लेस वैल्यू। तो और क्या क्या लॉजिक हो सकते हैं, एक बार फटाफट से उस पर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। तो यानी कि यहाँ पे आपको लॉजिक समझ में आ गया क्या हो रहा है, sum of the place value of letter, यानी कि इरेजर में भी हमें इनके प्लेस वैल्यू का सम कर देना होगा। इसके अलावा क्या क्या लॉजिक हो सकते हैं, तो आपने देखा अभी लास्ट क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम में मैंने आपको कराया था कि जहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा था, sum of the place value 56 देखने को मिल रहा था, लेकिन इसका जो कोड था वो आपको देखने को मिल रहा था इकतीस छत्तीस। यानी कि प्लेस वैल्यू का सम करने के बाद उसका हमने क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, यानी कि 56 का स्क्वायर की आपको वैल्यू दी गई थी, ठीक है।
तो कैसे इसको बेहतर तरीके से, आसान तरीके से हम बन, बना सकते हैं प्रश्न को, इसके ऊपर मैंने चर्चा की हुई है। तो यानी कि sum of the place value of letters करने के बाद आपको उसका स्क्वायर देखने को मिल सकता है। जितने नंबर ऑफ लेटर्स हैं, यानी कि छह नंबर ऑफ लेटर्स हैं तो छह का स्क्वायर छह का क्यूब देखने को मिल सकता है। या हो सकता है कि छह का स्क्वायर करके उसमें से माइनस क्या कर दे, नंबर ऑफ लेटर्स माइनस कर दे, या नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट को माइनस कर दे, या नंबर ऑफ वॉवेल्स को माइनस या प्लस कर दे, ठीक है। तो इस प्रकार से वेरियस लॉजिक हमें देखने को मिल सकते हैं। कई बार आपको यहाँ पे अगर हम बात करें sum of the digits of place value देखने को मिल सकता है, जैसे छः एक सात हो गया, पाँच हो गया, ये पाँच हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, यानी कि सात पाँच बारह, पाँच सत्रह, तीन बीस, नौ उनतीस, तीन बत्तीस। तो इसका कोड आपको बत्तीस भी लिखा हुआ देखने को मिल सकता था, ठीक है। यानी कि अलग अलग तरीके से आपको यहाँ पे प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल हम आते हैं पूछे गए प्रश्न पर। तो ये वेरियस लॉजिक्स हैं जो कि आपको प्रश्न बनाने से पता चलेंगे, जिस, जिसका अभ्यास आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना बेहतर तरीके से आप एग्जाम में अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि लॉजिक एक्चुअल में लग क्या रहा है, ठीक है। आप टाइम वेस्ट करने से बच पाएंगे। इरेजर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच अट्ठारह एक उन्नीस पाँच और अट्ठारह। देखो इसका कैलकुलेशन आपको यहाँ पे ऐसे लिखना पड़ रहा है, तो ये लिखने की भी जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट यहीं पे जब आपको ये लेटर के साथ साथ नंबर भी दिखाई देने लग जाएगा तो आप इसको डायरेक्ट ही बना पाएंगे। कैसे, अट्ठारह पाँच तेईस एक चौबीस, चौबीस और बीस की बात करें तो कितना हो जाएगा चौवालीस, चौवालीस में से एक घटाओगे तो हो जाएगा आपका तिरालीस, तिरालीस और बीस की बात करें तो कितना हो जाएगा तिरसठ, तिरसठ में तीन जोड़ दोगे तो छाछठ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नंबर के फॉर्म में भी देख लो कैसे, अट्ठारह दूनी छत्तीस हो गया, छत्तीस और बीस की बात करोगे तो छप्पन, छप्पन और दस की बात करोगे तो छाछठ। तो स्मार्ट तरीका डायरेक्ट बनाइए, कोशिश करिए कि आपको इवन प्लेस वैल्यू भी लिखने की जरूरत ना पड़े। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, प्रोहिबिशन आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, उसका ये कोड लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, पूछा गया किसके लिए, इनहिबिशन के लिए, ठीक है। तो फिर से आप यहाँ पे लग जाओगे लॉजिक लगाने। पी के लिए तो छः दिया हुआ है, आर के लिए आठ दिया हुआ है, ओ के लिए जीरो कैसे दे दिया गया। छः को तो हम ऐसे बना सकते थे सिक्स इंटू वन, आर की प्लेस वैल्यू अट्ठारह तो एट इंटू वन एट बना लेते, लेकिन ओ को जीरो कैसे लिख दिया भाई, फाइव इंटू वन करेंगे तो फाइव आना चाहिए था, कोड तो यहाँ पे जीरो दिखाई दे रहा है। अब आप लेते लेने लग जाते हो अननेसेसरी की टेंशन। और मैंने बताया कि आपको हमारे साथ अगर जुड़े हुए हैं तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, आप टेंशन हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, आप केवल क्या करिए एग्जाम की तैयारी पर ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे समझिए, मैंने आपको अभी अभी बताया कि ऐसे केसेस में हमें क्या करना होता है। सबसे पहले ये ध्यान देना होता है कि जिस वर्ड के लिए हमसे कोड पूछा गया है, क्या उस वर्ड का हम निर्माण दिए गए शब्द के अक्षरों का इस्तेमाल करके कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आपको कोई भी नया एलिमेंट दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि हमें कोड ढूंढने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पे जो लेटर्स रिपीट हुए, जैसे आई आपका थ्री टाइम्स रिपीट हुआ है, आई की अगर हम बात करें तो लास्ट से थर्ड है, फिर फिफ्थ है, फिर आपका सेवन्थ है।
तो थर्ड पे टू, फिफ्थ पे टू और सेवन्थ पे टू, यानी कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने लिखे गए। करना क्या है, यहाँ पे आई कितनी बार आया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार आया, यानी कि फर्स्ट पे आया है, फिर आपका फोर्थ पे आया है, फिर आपका सिक्स्थ पे आया है और फिर आपका एट्थ पे आया। तो फर्स्ट पे टू, फिर फोर्थ पे टू, केवल और केवल आपको यहाँ पे फोर्थ पे टू, ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। फोर्थ के बाद सिक्स्थ पे टू और फिर एट्थ पे टू, यानी कि इससे आप कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं कर पा रहे एक्सेप्ट ऑप्शन नंबर ए। बाकी के लेटर के एन की अगर हम बात करें, देखो बाकी में क्या करोगे, जो एलिमेंट आपके चेंज है, तीसरा एलिमेंट आपको चेंज देखने को मिला, तीसरा एलिमेंट है एच, एच यहाँ पे चौथा एलिमेंट है, चौथे नंबर पे कोड है थ्री, तो जो थ्री वाला होगा उसे हमें रखना है, तो यानी कि ये ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। अब इन दोनों में जो एलिमेंट अलग होगा, अलग है लास्ट से चौथा एलिमेंट, लास्ट से चौथा एलिमेंट आप देखोगे तो अलग दिखाई दे रहा है, तो लास्ट से चौथा एलिमेंट है यहाँ पे टी, तो टी का कोड यहाँ पे भी लास्ट से चौथा, यानी कि टी का कोड है फोर, यानी कि फाइव वाला हो जाएगा आपका एलिमिनेट। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो वर्ड भले लंबा है, अप्रोच अगर बेहतर है तो आप यहाँ पे भी कम समय में क्वेश्चन को आसानी से बना पाएंगे। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो चाइनीज कोडिंग से आपको यहाँ पे प्रश्न देखने को मिल रहा है। तो ऐसे प्रश्न यदि हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं तो हमें क्या करना है, फटाफट से देखेंगे। पूछा किसके लिए गया है, यहाँ पे कोड पूछा गया है लूसी के लिए। अब देखेंगे कि लूसी कहाँ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो लूसी हमें यहाँ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, लूसी हमें यहाँ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। क्या इन दोनों सेंटेंसेस में और कोई कॉमन एलिमेंट हमें दिखाई दे रहा है या केवल और केवल लूसी ही कॉमन है? तो हमें केवल और केवल यहाँ पे लूसी ही क्या दिखाई दे रहा है, कॉमन दिखाई दे रहा है। इट मीन्स इनके कोड में इन जनरल अगर मैं बात करूं तो इन जनरल आपको इस प्रकार से जो वर्ड्स होते हैं वो लिखे होते हैं और ये इस प्रकार के जो वर्ड्स हैं वो आपको एज अ कोड दिखाई देते हैं। लेकिन यहाँ पे एग्जाम में क्या इस प्रकार के वर्ड को गिवन वर्ड के तौर पे, गिवन वर्ड्स को कोड के तौर पे पूछ लिया गया। ठीक है, तो इसका रिवर्स फॉर्मेट में आपसे एग्जाम में पूछा है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे लूसी केवल और केवल क्या है, कॉमन एलिमेंट है इन दोनों के दोनों सेंटेंसेस में, यानी कि इन दोनों के दोनों सेंटेंसेस के कोड में केवल और केवल एक ही कॉमन एलिमेंट होगा और वो क्या दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, ऑल। क्लियर। इसका अप्रोच भी जान लीजिए, एग्जाम में अगर पूछा जाता है तो कैसे बनाना होता है फटाफट से। किसी भी एलिमेंट का आपको कोड निकालने को अगर पूछे, हालांकि एक नंबर का प्रश्न पूछेगा तो इससे ज्यादा आपको अप्रोच नहीं लगाना है। ठीक है, एक नंबर के प्रश्न के लिए आपको इतना ही करना है। आपने देखा कॉमन एलिमेंट, यहाँ पे लूसी, यहाँ पे लूसी, यहाँ पे आपको ऑल दिखाई दिया, यहाँ पे आपको ऑल दिखाई दिया। ठीक है, बाकी किसी एलिमेंट का आपको कोड निकालना होगा तो आप क्या देखेंगे कि कॉमन क्या है। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको सुकी कॉमन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको कॉमन दिखाई दे रहा है। ठीक है, और कोई एलिमेंट इन दोनों में कॉमन है, टुगेदर भी कॉमन है, तो यहाँ पे हम टुगेदर को भी मार्क कर लेंगे। अब जैसे आपसे सुकी या टुगेदर के लिए पूछा होता है तो यहाँ पे आपको दो एलिमेंट कॉमन देखने को मिलेंगे। एक तो मिल रहा है आपको यहाँ पे देखने को, अच्छा ये टुगेदर सॉरी कॉमन नहीं, ये कोड है, ये आपका कोड है। तो इन दोनों में एक एलिमेंट कॉमन है और इन दोनों में कोड की अगर हम बात करें तो कोड भी यहाँ पे आपको टुगेदर देखने को मिल रहा है, यानी कि एक एलिमेंट आपको कॉमन देखने को मिल रहा है। क्लियर, यानी कि एस यू के आई सुकी के लिए कोड क्या हो जाएगा, टुगेदर हो जाएगा। क्लियर, तो इस प्रकार से आप यहाँ पे अलग अलग तरीके से बना सकते थे। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे गया एम आई के आई, यहाँ पे आपको दिखाई दे गया एम आई के आई। तो एम आई के आई के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक एलिमेंट आपको कॉमन दिखाई दे रहा है जो कि क्या है, आर। तो इस प्रकार से आप प्रश्नों को बना सकते हैं।
बात करेंगे फिलहाल अगले पूछे गए प्रश्न के लिए। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल। चलिए अगेन आपको यहाँ पे कह सकते हैं चाइनीज कोडिंग या कॉमन वर्ड कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। कोड किसके लिए पूछा गया? कोड पूछा गया सी के लिए। सी कहाँ दिखाई दे रहा है? सी हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब क्या सी इसके अलावा कहीं कॉमन दिखाई दे रहा है? तो इसके अलावा हमें कहीं कॉमन सी दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें जो बचे हुए एलिमेंट हैं गुड और पिक्चर, इनका क्या निकाल लेना है, कोड निकाल लेना है। तो गुड यहाँ पे कॉमन है, गुड यहाँ पे कॉमन है, और नंबर की बात करें तो फोर यहाँ पे कॉमन है, फोर यहाँ पे कॉमन है, पिक्चर यहाँ पे कॉमन है तो पिक्चर यहाँ पे कॉमन है, और नंबर की बात करें तो सेवन यहाँ पे कॉमन है, सेवन यहाँ पे कॉमन है। तो बताओ सी के लिए आंसर क्या हो जाएगा? तो सी के लिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एट। क्लियर? तरीका समझ में आ गया, आसानी से चुटकियों में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगेन अगर मैं बात करूं पूछा किसके लिए गया है, then in that code language the word dom is used for, ठीक है, किसके लिए यूज किया गया है? तो हम बात करेंगे यहाँ पे पहले in a certain code language D U M D A M D O M N means white sweet sugar. फिर उसके बाद अगेन यहाँ पे आपको कोड दिया गया है और इसके बाद आपको बताया गया शर्ट वॉज व्हाइट। अब आपसे पूछा है कि डी ओ एम एन जो है वो किसका कोड है। तो इन दोनों में एक एलिमेंट आपको कॉमन दिखाई दे रहा है। इन दोनों में आपको क्या दिखाई दे रहा है? एक एलिमेंट आपको यहाँ पे कॉमन दिखाई दे रहा है जो कि क्या है, व्हाइट। ये हो गया व्हाइट और ये हो गया व्हाइट। और कोड की बात करें तो यहाँ पे डी ओ एम एन, यहाँ पे इसके लिए आपको कोड दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो डी ओ एम एन आपको इसके लिए कोड दिखाई दे रहा है। इसके अलावा क्या कोई आपका एलिमेंट कॉमन दिखाई दे रहा है? तो आप ध्यान देंगे तो इसके अलावा आपके कोई भी एलिमेंट कॉमन दिखाई नहीं दे रहे हैं। व्हाइट शीट शुगर, इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे है शर्ट वॉज व्हाइट, केवल और केवल एक ही आपका एलिमेंट कॉमन था जो कि क्या था, व्हाइट, और वही कोड हो जाएगा आपका किसके लिए, डी ओ एम एन के लिए, ठीक है। डी ओ एम एन उसके लिए आपका कोड हो जाएगा और व्हाइट व्हाइट हो जाएगा आपका वर्ड। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो ये आपका सेल्फ कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। मैंने बताया था कि जहां पे शब्द के एलिमेंट में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, केवल परिवर्तन होता है उनके सीक्वेंस में, ठीक है। अब सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है के ई आर और एम ए आर, यानी कि इस वाले हाफ को उठा करके हम क्या ले आए, इधर ले आए, और उसके बाद हमने इसको एज इट इज लगा दिया। इसी प्रकार गार्डन की अगर हम बात करें तो कोड क्या बन जाएगा, डी ई एन और फिर इसके बाद जी ए आर, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे भी आपको वेरियस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, तो इनका अरेंजमेंट जो है वो अल्फाबेटिकल बेसिस पर किया जा सकता था। जैसे कि अगर हम बात करें वर्ड मार्कर की तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते थे ए ई के एम आर आर, ठीक है। यानी कि यहाँ पे देखोगे तो एक पाँच ग्यारह तेरह अट्ठारह अट्ठारह, यानी कि सारे के सारे लेटर्स आपके अल्फाबेटिकल या असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किए गए हैं। इसी का रिवर्स सीक्वेंस देखने को मिल सकता था, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें sum of the digits of place value करने के बाद, जैसे 18 को 8 1 9 हो जाएगा, 4 1 5 हो जाएगा, 1 1 2 हो जाएगा, ठीक है।
Sum of the digits of place value के आधार पर अगर इसको हम अरेंज करते हैं तो ये इस प्रकार से अरेंज होता है। ए के बाद आपको देखने को मिलता है के, के के बाद आपको देखने को मिलता है एम, एम के बाद देखने को मिलता है आपको ई, और फिर मिलता आर, फिर मिलता आर। कैसे मिलता? तो यहाँ पे ए की प्लेस वैल्यू एक होती है, के की प्लेस वैल्यू ग्यारह होती है, तो एक एक कितना बन जाएगा, दो बन जाएगा। इसकी प्लेस वैल्यू तेरह होती है तो तीन एक चार बन जाएगा, ये पाँच का पाँच ही रहेगा, ये आठ एक नौ बन जाएगा, ये आठ एक नौ बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से भी इसका अरेंजमेंट देखने को मिल सकता है। तो लॉजिक बहुत सारे हैं, अभ्यास से लॉजिक्स पर हमारी कमांड बेहतर होती जाएगी और हम धीरे धीरे प्रश्नों को ओरली बनाना सीख जाएंगे, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। If white is coded as blue, blue is coded as red, red is coded as yellow, तो हमें ऐसे प्रश्नों में क्या करना होता है, प्रश्नों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि वहां पे हम रीडिंग करने के लिए नहीं गए हुए हैं। हमें क्या करना है, प्रश्न को सॉल्व करके उसका आंसर निकालना है। हमें रीडिंग के तो मार्क्स मिलेंगे नहीं, हमें केवल और केवल मार्क्स मिलेंगे किसके, प्रश्नों का सही उत्तर करने के। तो प्रश्न की अगर हम बात करें तो सीधे हमें आना है लास्ट सेंटेंस पे और देखना है पूछा किसके लिए गया। Then what will be the colour of human blood, और हमें पता है ह्यूमन ब्लड का कलर क्या होता है, रेड होता है। ढूंढेंगे रेड is coded as, यहाँ पे बोल रहा है येलो, यानी कि आंसर की हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, येलो, दैट्स इट, खत्म। क्योंकि रेड को क्या बोला जा रहा है, येलो बोला जा रहा है, ठीक है। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा विद इन सेकेंड। चलो अब ये हो गई कोडिंग डिकोडिंग की बात। यहाँ पे हमने वेरियस लॉजिक सीख लिए हैं, बहुत सारी बातें जान ली हैं। अब इन्हीं पर बेस्ड जो आपके अल्फाबेट्स पर बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं उनको भी हम लोग यहाँ पे फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले अगर हम प्रश्न की बात करें तो देखो करना क्या है, प्लेस वैल्यू याद हो चुकी है, फटाफट से देखो ए सी ई यानी कि एक तीन पाँच, फिर यहाँ पे पाँच के बाद सात नौ ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह पंद्रह सत्रह, सत्रह के बाद क्या आ जाएगा तो उन्नीस इक्कीस और तेईस। प्लेस वैल्यू किसकी होती है तो एस की, यू की और डब्ल्यू की। कॉपी रखे होगे तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यानी कि अगर ये आपको लेटर के साथ साथ नंबर भी दिखाई देने लग जाएगा तो किसी भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न हो आप विद इन सेकंड ओरली उसको बना सकते हैं without using copy and pen, ठीक है। आपको क्या करना है, सेम अप्रोच को फॉलो करना है और प्रैक्टिस करते रहना है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पे छह दिखाई दे रहा है, फिर एक दिखाई दे रहा है, यानी कि अच्छा, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो एफ से जी हो जा रहा है, जी से क्या हो जा रहा है एच हो जा रहा है, एस से क्या हो जा रहा है आई हो जा रहा है, तो आई से क्या हो जाएगा जे हो जाएगा। दो ऑप्शन तो हो गए आपके एलिमिनेट। मिड वाला आपका एज इट इज सब में रखा हुआ है तो यहाँ पे भी एज इट इज रहेगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो जी में माइनस वन हो रहा है, एफ यानी कि यहाँ पे फिर क्या हो रहा है प्लस थ्री। पहले क्या किए माइनस वन किए और उसके बाद हमने कर दिया प्लस थ्री, और यहाँ पे फिर से क्या देखने को मिल रहा है माइनस का वन, यानी कि फिर से क्या हो जाएगा प्लस का थ्री। तो आठ में तीन जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह। प्लेस वैल्यू होती किसकी, के की, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर से देख लो फटाफट से, जिन भी बच्चों को डाउट हो रहा है यहाँ पे देख लो करना क्या था। प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं सबका, छः एक सात सात एक छः, यहाँ पे आठ एक नौ और यहाँ पे हो जाएगा नौ एक और आठ, ठीक है। नंबर्स के फॉर्मेट में देखो छः से हो जा रहा है सात, सात से हो जा रहा है आठ, आठ से हो जा रहा है नौ, ठीक है। यहाँ पे देखो एक सब में क्या है एज इट इज बना हुआ है, इसमें कोई भी आपको चेंज देखने को नहीं मिल रहा। इसके बाद अगर हम बात करें तो सात से हो जा रहा है छः यानी कि माइनस वन, छः से हो जा रहा है नौ यानी कि प्लस का थ्री, और नौ से हो जा रहा है आठ यानी कि माइनस का वन। तो अगला क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले छः से सात, सात से आठ, आठ से नौ, तो नौ से क्या हो जाएगा दस, फिर बीच वाला एज इट इज आपका रहेगा। और यहाँ पे हमने क्या किया है minus one plus three minus one, तो अगला वाला क्या हो जाएगा प्लस थ्री, तो आठ तीन करोगे तो ग्यारह। प्लेस वैल्यू किसका होता है, तो जे होता है, जे का प्लेस वैल्यू दस, ए का होता है एक और के का होता है ग्यारह, यानी कि जे ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला है डी ई एफ, देखो यहाँ पे डी ई एफ, तो आगे क्या आ जाएगा जी आ जाएगा, फिर आ जाएगा एच, यानी कि दो ऑप्शन हो गए आपके एलिमिनेट। फिर यहाँ पे बात करें तो एफ जी एच, तो आगे आ जाएगा आपका आई, यानी कि दोनों ऑप्शन में आपको आई देखने को मिल रहा है। फिर बात करें तो आई जे के, तो फिर आ जाएगा एल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। In the alphabet, uh, in the series of alphabets given below, how many alphabets are there in between the third alphabet from the left end and fourth alphabet from the right end? ये हो गया third alphabet from the left और ये हो गया fourth alphabet from the right. और यहाँ पे पूछा है कि इनके बीच में कितने एलिमेंट हैं, तो एलिमेंट की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है the letters of the name of country. देखो काफी अच्छा क्वेश्चन है, यूपी पुलिस एसआई 2021 में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, यहाँ पे आपको दिया गया किसी देश के नाम के अक्षर, ये आपको गिवन है, यदि अक्षरों को सही तरीके से पुनर्व्यवस्थित किया जाता है तो गठित शब्द का पांचवा अक्षर क्या होगा। तो पहले तो आपको इससे क्या करना है, किसी एक कंट्री के नेम का एक वर्ड प्रॉपर फॉर्म करना है। ठीक है, कौन से देश का नाम लिख सकते हैं आप इन अक्षरों का उपयोग करके। तो यहाँ पे जो वर्ड बनेगा वो क्या बनेगा आपका, बनेगा फ्रांस। ठीक है, वर्ड बनेगा फ्रांस। और इसके पांचवें अगर हम एलिमेंट की बात करें तो पांचवा एलिमेंट हो जाएगा सी। तो प्रश्न अगर आपने देश का नाम सही सही बना लिया, थोड़ी बहुत बेसिक जानकारी होगी तो इतना भी कठिन प्रश्न नहीं था, आसानी से आप बना सकते थे। फिर उसके बाद आपको बताना होगा पांचवा अक्षर किधर से, लेफ्ट हैंड से। ठीक है, यानी कि ऐसा नहीं कि पांचवा अक्षर पूछा है तो उसमें यदि मेंशन किया होता किसी पर्टिकुलर एंड से तब आप उसको कंसीडर करते, अदरवाइज आप उसको क्या करोगे, स्टार्टिंग से ही कंसीडर करके चलोगे। बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
ए डी आई यानी कि ए से डी गए तो कितना किए प्लस थ्री, फिर डी से आई गए तो क्या किए प्लस फाइव, फिर आई से सिक्सटीन यानी कि प्लस सेवन, अब क्या करेंगे प्लस नाइन, तो सोलह नौ की बात करें तो कितना हो जाएगा पच्चीस, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। करना क्या था, प्लेस वैल्यू अगर याद होती तो आसानी से ये हो जाता। कैसे, एक से चार के लिए प्लस तीन, चार से नौ के लिए प्लस पाँच, नौ से सोलह के लिए प्लस सात, और सोलह से क्या करोगे प्लस नौ करोगे तो मिल जाएगा कितना पच्चीस, जो कि प्लेस वैल्यू होती है वाई की। क्लियर। एक और इंपॉर्टेंट बात यह कि आप सभी को इसका Pdf प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है, तो इसके लिए आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। नेक्स्ट यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला है if the first half of the word automobile is reversed which of the following will be fourth to the right of the third letter from the left end. ठीक है, यानी कि थर्ड जो लेफ्ट से है उसके हमें फोर्थ राइट जाना है, और मैंने कहा जब लेफ्ट प्लस राइट की बात करते हैं तो क्या हो जाती है वैल्यू प्लस हो जाती है, और आंसर किस एंड से आता है राइट एंड से आता है, तो राइट एंड से हमें लेना, सॉरी आंसर आता है लेफ्ट एंड से। यानी देखो इसको फिर से देख लो, एल प्लस एल करोगे तो वैल्यू होगी माइनस, आंसर आएगा लेफ्ट एंड से। राइट प्लस राइट करोगे तो वैल्यू होगी माइनस, आंसर आएगा राइट एंड से। फिर राइट प्लस लेफ्ट करोगे तो वैल्यू होगी प्लस, आंसर आएगा राइट एंड से। और लेफ्ट प्लस राइट करोगे तो वैल्यू होगी प्लस, आंसर आएगा लेफ्ट हैंड से। क्लियर। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, लेफ्ट प्लस राइट हो रहा है, यानी कि लेफ्ट से जो तीसरा है उससे हमें कहाँ जाना है, चौथे letter, fourth to the right of the third letter from the left hand, यानी कि लेफ्ट से जो तीसरा लेटर उसके हमें फोर्थ राइट में जाना है, यानी कि हम लेफ्ट से सातवें लेटर की बात कर रहे हैं। और हमें पता है कि यहाँ पे फर्स्ट हाफ में ही केवल हमें चेंज देखने को मिल रहा है। नंबर ऑफ लेटर्स की बात करें तो यहाँ पे कितने हैं दस, तो फर्स्ट हाफ में कितने आ जाएंगे पांच आ जाएंगे। अब जो एक मेहनती बच्चा होगा, मेहनती बच्चा होगा वो पहले इसको रिवर्स ऑर्डर में लगाएगा, और एक जो स्मार्ट बच्चा होगा उसको पता है कि हमें फर्स्ट फाइव लेटर से कोई लेना देना है ही नहीं, तो पांच तो यहाँ तक निकाल दिए, छः सात, यानी कि आंसर की हम बात करें तो आ गया ऑप्शन नंबर डी। क्यों? क्योंकि मेहनती बच्चा क्या करेगा, पहले पांच लेटर को इस प्रकार से लगाएगा, M O T U A, और फिर लिखेगा ओ बी I L E. अब वो गिनेगा लेफ्ट से तीसरा गए, फिर इसके राइट में चौथा जाना है, तो एक दो तीन चार। और जो स्मार्ट बच्चा होगा वो क्या करेगा, वो डायरेक्ट ही बी को एज आंसर मार्क करेगा और आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, तो स्मार्ट तरीके को हमें सीखना है और फॉलो करना है। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। How many even numbers are there in the sequence which are immediately followed by an odd number? कितने ऐसे यहाँ पे क्या है इवन नंबर है, सम संख्याएं हैं जो जिनके तुरंत बाद क्या है एक ऑड नंबर यानी कि विषम संख्या देखने को मिल रही। तो देखो इसको, इसमें भी फॉलोड बाय और प्रीसीडेड बाय में लोगों को क्या होती है कंफ्यूजन होती है। तो पा से होता है पहले, पा से होता है प्रीसीडेड बाय। अगर बोलता है how many such even numbers are there in the given series each of which is preceded by odd number या प्राइम नंबर, इस प्रकार से कुछ भी बोलेगा तो प्रीसीडेड बाय में अगर प्राइम नंबर बोला तो, तो इस प्रकार से लिख लेते हैं, ऑड नंबर बोलेगा तो इस प्रकार से लिख लेंगे। ठीक है ना, तो प्रीसीडेड बाय का मतलब पहले और फॉलोड बाय का मतलब बाद में।
तो यहाँ पे मैं अगर इवन नंबर्स की बात करूँ तो यहाँ पे छः एक इवन नंबर है, बाद में सात मिल रहा है, आठ के बाद तीन मिल रहा है, चार के बाद पाँच मिल रहा है, छः के आठ के बाद नौ मिल रहा है, फिर उसके बाद दो के बाद सात मिल रहा है, यानी कि इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो तीन दो पाँच आंसर की अगर हम बात करें तो पांच ऐसे यहाँ पे नंबर है जिनके तुरंत बाद क्या मिल रहा है, एक हमें ऑड नंबर मिल रहा है, ठीक है। पांच ऐसे इवन नंबर है जिनके तुरंत बाद हमें ऑड नंबर मिल रहा है, तो आंसर की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, फाइव। चलिए, affectionate, if uh, if in the word affectionate all the consonants are replaced by next letter। देखो यहाँ भी स्मार्ट वर्क करने की जरूरत है और बताएंगे कि एक स्मार्ट बच्चा कैसे इस क्वेश्चन को विद इन सेकंड्स बनाएगा और कैसे एक मेहनती बच्चा इस क्वेश्चन में एक जुझारू प्रत्याशी की तरीके से लगा रहेगा लगा रहेगा और उसके बाद आंसर निकलेगा, लेकिन स्मार्ट तरीके से कैसे निकालना है इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। If in the word affectionate all the consonants are replaced by next letter, यानी कि हम कॉन्सोनेंट्स में क्या कर रहे हैं, प्लस वन कर रहे हैं, और और उसके बाद अगर हम बात करें and all the vowels are replaced by previous letter, then all the letters are arranged alphabetically which will be the fifth letter from the left hand. तो हमें लेफ्ट हैंड से चाहिए पांचवा लेटर। तो जो एक मेहनती बच्चा होगा वो सारे के सारे कॉन्सोनेंट्स को प्लस वन करेगा, सारे के सारे वॉवेल्स को माइनस वन करेगा, और जो एक स्मार्ट बच्चा होगा वो आएगा और डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर निकालेगा। कैसे निकालेगा, हमें लेफ्ट हैंड से चाहिए पांचवा, क्योंकि हम इसको चेंज करने के बाद अरेंज कर रहे हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। तो हमें पता है स्टार्टिंग में ए को कंसीडर नहीं करना है, क्योंकि ए कन्वर्ट हो जाएगा जेड में, यानी कि ये जाकर के लगेगा एकदम लास्ट में, और ए यहाँ पे दो बार देखने को मिला, यानी कि ए से हमें कोई लेना देना नहीं है। ए के बाद जो एलिमेंट हमें सबसे छोटा दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है सी, उसके बाद हमें दिखाई दे रहा है ई, उसके बाद हमें यहाँ पे ई एक और बार देखने को मिल रहा है, फिर हमें देखने को मिल रहा है एफ, फिर हमें देखने को मिल रहा है एफ। अब समझिए बात को, सी का बनेगा क्या, डी, ई का बनेगा डी, ई का बनेगा डी, और एफ का बनेगा यहाँ पे जी, और एफ का बनेगा जी। हमें चाहिए कौन सा, हमें चाहिए fifth letter from the left hand, यानी कि पांचवा लेटर की हम बात करें तो आंसर आ गया जी, दैट्स इट, खत्म। बाकी हमें कुछ करने की जरूरत नहीं थी। ओरली हम इस बात को यहाँ पे आंसर के तौर पे निकाल सकते थे, इतना भी हमें करने की जरूरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि जब इसको हम कन्वर्ट करेंगे, ए में जब हम माइनस वन करेंगे तो ये बनेगा हमारा क्या, जेड। और जब हम क्या करेंगे सी में, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ए अगर मान लेते वॉवेल में प्लस वन है, इससे भी आसान प्रश्न हम तब देखने देखने को मिलेगा जब वॉवेल में क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, और कॉन्सोनेंट में क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। वहां पे तो आपको कुछ ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है, कुछ भी ध्यान देने की जरूरत नहीं, वहां पे आपको डायरेक्ट ही बना। यहाँ पे जैसे आपने ध्यान दिया कि ए का बनेगा जेड, अदरवाइज आप इसको अगर इस प्रकार से लगा लेते, सबसे पहले ए है, ए है, फिर आपका सी है, फिर ई है, फिर ई है, तो यहाँ पे अगर आप इसको कंसिडर करके चलते तो आपका आंसर हो जाता है गलत। क्यों? क्योंकि ई का बनेगा डी और यहाँ पे आपको डी भी ऑप्शन में दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान लगाना है कि अगर ए दिया हुआ है तो ए जो है वो क्या हो जाएगा, लास्ट लेटर जा करके बनेगा, यानी कि वो एज अ जेड में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
तो जिन भी बच्चों को नहीं समझ में आया प्रश्न, यहाँ पे जो तरीका देखो फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूँ, जिन भी बच्चों को नहीं समझ में आया उनको क्या करना है, उनको वर्ड लिखना है, वर्ड में आप चेंजेस करोगे और उसके बाद भी आप पाओगे कि जो आपका सीक्वेंस होगा ना स्टार्टिंग से वो यही होगा। तो आपको डायरेक्ट अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप एक बार उसको चेंज करिए, चेंज करके सीक्वेंस को आप बनता हुआ पाएंगे तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा कि अप्रोच यहाँ पे क्या लग रहा है। ठीक है, बात करते हैं अगले प्रश्न की। एनालॉगी पर बेस्ड जो आपके प्रश्न बनते हैं अल्फाबेट से, उनकी हम चर्चा करेंगे। तो जैसे कि वाई पी ओ सी यानी कि सी ओ पी वाई आपको देखने को मिला। उसी प्रकार पेस्ट की अगर हम बात करें तो इधर से कोई भी एक स्पेलिंग पढ़ लो, पेस्ट की प्रॉपर स्पेलिंग होगी वही आंसर होगा। तो पी ए एस होना चाहिए, eliminate eliminate eliminate, P A S T answer, यानी कि हमने क्या किया, रिवर्स ऑर्डर में केवल अरेंज कर दिया। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें तो देखो एफ से हो जा रहा है सी, यानी कि क्या कर रहे हैं माइनस का थ्री, एच से हो जा रहा है ई यानी कि माइनस का थ्री, जे से हो जा रहा है जी यानी कि माइनस का थ्री, और एल से हो जा रहा है आई यानी कि माइनस का थ्री। प्लेस वैल्यू की बात करें तो छः आठ दस बारह, और यहाँ पे बात करें तो तीन पाँच सात और नौ। तो छः से तीन, आठ से पाँच, दस से सात और बारह से नौ। क्लियर, समझ में आया? पूछा अब इसी हमें क्या करना है, इसी लॉजिक के साथ वाले हमें पेयर को यहाँ पे चुनना है। तो बारह से हो जा रहा है नौ, चौदह से हो जा रहा है ग्यारह, सोलह से हो जा रहा है तेरह, अट्ठारह से हो जा रहा है पंद्रह, यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बाकी के ऑप्शन में आप देखिए कि क्या गड़बड़ है। तो एक से सात नहीं बनेगा, आठ से छः माइनस का दो नहीं बनेगा, और आठ से अट्ठारह ये भी आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्लियर, बात करते हैं अगले प्रश्न की। एस आर डी ए, तो यहाँ पे एस का क्या हो जा रहा है यू यानी कि प्लस टू, आर का क्या हो जा रहा है टी यानी कि प्लस टू, डी का हो जा रहा है ई यानी कि प्लस वन, और ए का हो जा रहा है बी यानी कि प्लस वन। तो यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो पी से हो जाएगा प्लस टू यानी कि हो जाएगा आपका आर, यू से हो जाएगा प्लस टू यानी कि हो जाएगा डब्ल्यू, ओ से हो जाएगा प्लस वन यानी कि पी, और एक्स से हो जाएगा प्लस वन यानी कि वाई। आर डब्ल्यू पी वाई क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर, तो मुझे नहीं लगता कि इन प्रश्नों को बनाने में आपको कोई भी कठिनाई आएगी अगर आपने बेहतर तरीके से कोडिंग डिकोडिंग पर कमांड कर ली, आपने अल्फ़ाबेट से जुड़े हुए सारे, अगर हम बात करें place value, opposite letters, sum of the digits of place value, इन सभी लॉजिक्स पर अगर आपने कमांड कर लिया तो आपको इन प्रश्नों को बनाने में कोई भी कठिनाई नहीं होगी। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो क्यू से हो जा रहा है जे, क्या होता है अपोजिट लेटर होता है, एस का अपोजिट लेटर एच होता है, क्यू का अपोजिट लेटर जे होता है और टी का अपोजिट लेटर जी होता है। तो जीटी रोड, जंगल क्वीन, हनी सिंह, हरभजन सिंह मैंने बताया हाई स्कूल, और क्यू का opposite letter J again jungle queen. L का अपोजिट लेटर ओ, लव बताए थे, तो सबसे पहले आ जाएगा ओ, तीन ऑप्शन एलिमिनेट। ठीक है, अब ये जो प्रश्न है ना ये CGPSC 2017 में पूछा गया प्रश्न है और यहाँ पे आपको ऑप्शन पांच देखने को मिलते थे। इवन मैं पीएससी की बात करूँ तो 18 के बाद से चेंजेस आपको देखने को मिले हैं चार ऑप्शन वाले। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एल का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो एल का अपोजिट हो जाएगा आपका चलिए, एल का अपोजिट हो जाएगा आपका ओ, एन का अपोजिट हो जाएगा एम, एल का अपोजिट ओ और ओ का अपोजिट एल, यानी कि O M O L, O M O L आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ई और जी को यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको 74 के रूप में, और यहीं से शुरू होती है आपका लॉजिक जो आपने अभी तक पढ़ा है कोडिंग डिकोडिंग पर, कि वो कितनी बेहतर तरीके से आप यहाँ पे यूटिलाइज कर पा रहे हैं या फिर आपको कठिनाई आ रही है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे प्लेस वैल्यू की, तो ये हो गया सात और ये हो गया पाँच और ये हो गया सात। क्लियर? तो पाँच और सात से हम यहाँ पे 74 कैसे बनाएं, ये हमारे लिए क्या है, चैलेंज है। या फिर इसके अपोजिट लेटर की भी हम बात कर सकते थे, ई का अपोजिट लेटर होता है बाईस और जी का अपोजिट लेटर होता है टी, यानी कि बीस। तो इन दो नंबर से भी अगर हम 74 बना पाते हैं तो इसी लॉजिक को हम टेस्ट करेंगे अगले गिवन लेटर्स के लिए। ठीक है, और उसके बाद हम देखेंगे क्या विकल्प में हमें वो अंक या संख्या देखने को मिल रही है अथवा नहीं। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि हम इससे चौहत्तर कैसे बनाएं, तो 20 प्लस 22 करोगे तो आपका देखने को मिलेगा 42, जो कि बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। 42 का डबल करने पे भी अगर 84 होता तो हमें समझ में आता कि चलो भाई 84 करने पे बन रहा है, लेकिन यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इससे अगर हम बात करें तो इसके अगर हम स्क्वायर की बात करते हैं तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस और सात का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, और इन दोनों को जब आप क्या करोगे, ऐड करोगे तो नंबर बनता हुआ दिखाई देगा आपको सेवेंटी फोर। क्लियर? तो आप इस तरीके के लॉजिक्स पर बेस्ड जब क्वेश्चंस को बनाएंगे तो आप इस तरीके के लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर हो जाएंगे। तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं कि हमें तो दिमाग में सपना थोड़े ना आया कि ऐसे लॉजिक बनेंगे, तो सब बनेगा भाई, टेंशन नहीं लेना है। आपको क्या करना है, केवल प्रयास करना है, बनाना है प्रश्न में, और आपको नए नए लॉजिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस को देखने क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, कई बार बिल्कुल नए से लॉजिक होते हैं, अजीब से लॉजिक होते हैं जो हमसे एट अ मोमेंट नहीं सॉल्व होते, लेकिन अगर हम प्रैक्टिस करके गए हैं और हम उन लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर हैं तो बिलीव करिए कि वो क्वेश्चन आपसे ओरली ही बनने वाला है, आपको कोई कठिनाई नहीं होगी। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सेम लॉजिक की तो जे की प्लेस वैल्यू होती है दस और के की होती है ग्यारह, दस का स्क्वायर करोगे तो सौ और यहाँ पे हो जाएगा एक सौ इक्कीस, दोनों का सम कर दोगे तो आंसर हो जाएगा दो सौ इक्कीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो एल की प्लेस वैल्यू बारह, ठीक है, एल की प्लेस वैल्यू बारह और एस की प्लेस वैल्यू चौबीस। बारह और चौबीस की हम बात करें तो देखो सीधे सीधे बन रहा है, कैसे, अभी अभी स्क्वायर की हमने बात करी ना, तो बारह का स्क्वायर हो जाएगा कितना, एक सौ चौवालीस प्लस चौबीस कर दोगे तो कितना आ जाएगा एक सौ अड़सठ, यानी कि फर्स्ट वाले का स्क्वायर कर देना, सेकंड वाले की प्लेस वैल्यू। ठीक है, अगले की अगर हम बात करें तो बीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ और चार का स्क्वायर, चार को ऐड कर दोगे तो चार सौ चार क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्यों? क्योंकि टी की प्लेस वैल्यू होती है बीस और डी की प्लेस वैल्यू होती है चार। बीस का स्क्वायर करोगे तो कितना बनेगा, चार सौ बनेगा, और प्लस चार कर दोगे तो कितना बनेगा, चार सौ चार। क्लियर? तो आसानी से बनाया जा सकने वाला प्रश्न था। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
लखनऊ के लिए कोड दिया है तो यहाँ पे देखो 12 से 14, यानी कि कहीं ना कहीं Coding Decoding पर बेस्ड ही यहाँ पे आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं। बस वो क्या है, उनके पूछे जाने का तरीका थोड़ा सा यहाँ पे अलग हो जाता है। 21 से हो जा रहा है 23, 3 से हो जा रहा है 5, 11 से हो जा रहा है 11 ही हो जा रहा है, यानी कि मिड वाले को आपने कोई भी चेंज नहीं किया। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हो जा रहा है 14 से 12 यानी कि माइनस टू, पंद्रह से 13 यानी कि माइनस टू, और यहाँ पे 23 से 21 यानी कि माइनस टू। मिड वाले में नो चेंज, तो यहाँ पे भी डी में चेंज देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन आपका हो गया। फिलहाल के लिए इसको अभी होल्ड पे रखोगे, नन ऑफ दिस को एलिमिनेट नहीं करेंगे। बचे अपने पास दो विकल्प जहाँ पे आपको डी एज इट इज देखने को मिल रहा है। फर्स्ट तीन एलिमेंट में हमने क्या करना था, प्लस टू, तो एच में प्लस टू करोगे जे मिलेगा, ए में प्लस टू करोगे सी मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो सकता है, लेकिन नन ऑफ दिस भी, तो इसलिए हम यहाँ पे चेक करेंगे। आर में प्लस टू करोगे तो बीस हो जाएगा, फिर डब्ल्यू में माइनस टू करोगे तो यू हो जाएगा, ए में माइनस टू करोगे ए को सत्ताईस भी हम कंसीडर कर सकते हैं, जैसे कि जेड की प्लेस वैल्यू होती है छब्बीस, तो ए को हम सत्ताईस भी कंसीडर करके चल सकते हैं, और सत्ताईस में से दो घटाओगे तो मिलेगा हमें कितना, पच्चीस, जो कि प्लेस वैल्यू होती है वाई की, और अट्ठारह माइनस दो करोगे तो मिलेगा सोलह, जो कि प्लेस वैल्यू होती है पी की, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए क्लासिफिकेशन में भी देख लेते हैं कुछ प्रश्न जो आपके पूछे जाते हैं ऑड वन आउट या क्लासिफिकेशन के उस पर अगर हम बात करें तो तेलंगाना पुलिस में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, 2018 में पूछा गया प्रश्न है एसआई के एग्जाम में। इनमें से हमें एक अलग चुनना है कि अलग कौन सा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो 15, 17, 11, 12, 8 और 9, 6 और 7, यानी कि यहाँ पे आपको दो का डिफरेंस देखने को मिल रहा है, बाकी सब में एक एक का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो यही क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। कैसे, 15 और 17 प्लेस वैल्यू देखने को मिल रहा है, यहाँ पे 11 और 12, यहाँ पे 8 और 9 और यहाँ पे 6 और 7, यानी कि कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स ये तीनों दिखाई दे रहे हैं, जबकि ये कॉन्जिक्यूटिव लेटर नहीं। तो आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बाकी सारे ऑप्शंस में क्या है, आपके दो सिंबल हैं जबकि एक अंक है, और लास्ट ऑप्शन में आपके क्या है, दो अंक है और एक सिंबल है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, और वही क्या हो जाएगा, आपका उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे अगले प्रश्न की, रोमन नंबर पर बेस्ड क्वेश्चन। अगर आपको रोमन नंबर नहीं आता है तो आप इस प्रश्न को नहीं बना पाएंगे। तो देख लीजिए कि आपकी जो की गई पढ़ाई है वो व्यर्थ नहीं जाती है, हर एक बात जो आपने सीख रखी है वो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसको बोलते हैं 10, और ये 10 का डबल क्या हो गया, 20 हो गया। यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है 12, और यहाँ पे 12 का डबल की अगर हम बात करें तो 24 होता है, जो कि आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखने को मिल रहा है 11, 11 का डबल 22 होता है यहाँ पे, लेकिन आपको 23 दिखाई दे रहा है, तो ये आपका आंसर हो सकता है। आगे की अगर हम बात करें तो 8, 8 का डबल यहाँ पे 16 बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि सी वाला क्या है, अलग है, यानी कि 10 से हो जा रहा है 20, 12 से हो जा रहा है 24, और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 11 से 23, और यहाँ पे देखने को मिल रहा है 8 से 16, तो यही क्या हो जाएगा आपका अलग हो जाएगा। ठीक है, तो रोमन नंबर भी आपको पता होना चाहिए। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, यूपी जेल पुलिस 2021 यानी कि रिसेंट एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। रेड के साथ में सेवन फिर परसेंटेज लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, येलो के साथ में सिक्स फिर एंड लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, पिंक के साथ में फोर फिर हैश लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ग्रीन के साथ में फाइव फिर आपको स्टार लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि एक सिंबल है, एक नंबर है और यहाँ पे आपके क्या है, एक वर्ड है। लेकिन जो नंबर है वो वर्ड से किस प्रकार संबंधित है इसकी यदि मैं चर्चा करूं तो आप देख सकते हैं ग्रीन में नंबर ऑफ लेटर्स पांच हैं तो आपको नंबर क्या दिखाई दे रहा है, पांच दिखाई दे रहा है। पिंक में नंबर ऑफ लेटर्स चार हैं तो चार लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। येलो में नंबर ऑफ लेटर्स छह हैं तो छह लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन रेड में नंबर ऑफ लेटर्स तीन है और सात लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। इट मीन्स यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, यही क्या है बाकियों से अलग है। आगे की अगर मैं बात करूं, ए डी एक चार तेरह सोलह उन्नीस इक्कीस बाईस पच्चीस बारह पंद्रह, इन दोनों में देखो तीन का डिफरेंस, इन दोनों में देखो तीन का डिफरेंस, इन दोनों में देखो दो का डिफरेंस, इन दोनों में तीन का डिफरेंस और इन दोनों में तीन का डिफरेंस। मतलब यही वाला क्या हो जाएगा आपका अलग हो जाएगा। आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। प्लेस वैल्यू याद है, अपोजिट लेटर याद है, वेरियस लॉजिक्स के साथ में आप फैमिलियर है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करें तो देखिए आप कितने अलग अलग टॉपिक से पूछे गए प्रश्नों को कितनी आसानी से बना सकते हैं। जरूरत है तो केवल थोड़ी सी मेहनत करने की। आगे की अगर हम बात करें, यहाँ पे फिर से आपको चुनना है अलग, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप क्या है, 21 के बाद 16, 16 के बाद 15, यानी कि 15 16। यहाँ पे अगर आप देखें तो 21 के बाद 11, 11 के बाद आपको देखने को मिल रहा है 5, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एक्स से ई, यू से ई, अब यहाँ पे प्लेस वैल्यू के आधार पे तो ये बनने से रहा, नहीं बन रहा है क्योंकि सब में आपको अलग अलग देखने को मिल रहा है, किसी किसी में दूसरा लॉजिक, किसी में दूसरा लॉजिक, किसी में दूसरा लॉजिक। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो क्या लॉजिक लगता है वो दिखाई दे रहा है, तो आप ध्यान दीजिए अगर, तो सभी में क्या है, दो वॉवेल है, दो वॉवेल है और एक क्या है कॉन्सोनेंट है। ऑप्शन नंबर ए में भी है, ऑप्शन नंबर बी में भी है और ऑप्शन नंबर डी में भी है, एक्सेप्ट ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यहाँ पे क्या है, दो कॉन्सोनेंट है, तो यही क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो वेरियस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, प्लेस वैल्यू के आधार पर भी पूछे जा सकते हैं, वॉवेल कॉन्सोनेंट के आधार पर भी पूछे जा सकते हैं, उनके नंबर्स के स्क्वायर के फॉर्म में भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो फिर से आपको इनमें से अलग चुनना है, ठीक है। अलग की अगर हम बात करें तो देखते हैं बारह बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह पाँच तेईस, तेईस चार सत्ताईस और सत्ताईस तीन तीस। अब आप कहेंगे यहाँ पे तीस और सत्ताईस तो हमें दिखाई नहीं दे रहा, तो समझो एल हो गया, आर हो गया, डब्लू हो गया, ए हो गया और डी हो गया। ए को मैंने कहा जेड के बाद आता है तो 27 बोल सकते हैं, और जेड के बाद अगर ए 27 है तो प्लस तीन करोगे तो डी मिलेगा, यानी कि डी को हम 30 बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप यहाँ पे लॉजिक पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे हो रहा है प्लस का छः, फिर हो रहा है प्लस का पाँच, फिर हो रहा है प्लस का चार, फिर हो रहा है प्लस का तीन। इसी प्रकार यहाँ पे अगर हम बात करें तो बीस छः छब्बीस, छब्बीस के बाद आना चाहिए था यहाँ पे प्लस का पाँच, तो आपको देखने को मिलता है ई, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका, या तो ये आंसर बनेगा या तो ये आंसर बनेगा। इसके बाद अगर हम बात करें तेरह छः उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, यहाँ पे अगर हम बात करें तो अट्ठा चौबीस और छः तीस, तीस के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका बनेगा पाँच पैंतीस, यानी कि आई को हम थर्टी फाइव बोल सकते हैं। आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए अगेन अब यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो ये बन रहा है आपका फेलोशिप। अगर आप राइट टू लेफ्ट आएंगे तो फेलोशिप, ये आपका बन रहा है प्रेजेंट, प्रेजेंटर, और ये आपका बन रहा है परमानेंट। जबकि यहाँ पे हम बात करें तो ये कोई भी मीनिंगफुल वर्ड आपको बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो कितने अलग अलग तरीके से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। आप इसको एज्यूम करके, आप इमेजिन करके, पहले से आप कल्पना करके नहीं रख सकते, क्योंकि आपको एग्जाम में हो सकता है कि एक नया सा लॉजिक दे। लेकिन अगर आप क्रिएटिव हैं, अगर आप क्वेश्चंस का लॉजिक बना रहे हैं, आपका अभ्यास है, तो आप एग्जाम में भी पूछे गए प्रश्न का लॉजिक आसानी से निकाल पाएंगे। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगेन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपको अलग चुनना है। यहाँ पे देख सकते हैं सी, सी का अपोजिट एक्स, ए का अपोजिट जेड, डी का अपोजिट यहाँ पे वाई नहीं होता है, बी का अपोजिट वाई होता है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट का अपोजिट लास्ट में देखने को मिला, बीच वाले आपको क्या दिख रहे हैं, कॉन्सिक्यूटिव लेटर्स दिखाई दे रहे हैं। बारह तेरह पाँच छः सोलह सत्रह बीस इक्कीस, यानी कि P Q L M E F T और यू. क्लियर। तो आई होप कि आप सेशन को एंजॉय कर रहे हैं, आप यहाँ पे काफी कुछ सीख पा रहे हैं। तो फटाफट से एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के उत्तर सही आए हैं। ठीक है, चलिए तो ये हो गई बात आज के सेशन की। इसी प्रकार से वेरियस अगर मैं बात करूं लॉजिक्स को कंबाइन करके हम लोग अलग-अलग लेक्चर्स में कवर अप करेंगे और इन्हीं लेक्चर के माध्यम से आपके आगामी परीक्षा की हम क्या करेंगे, बेहतर तैयारी और बेहतर अप्रोच को हम लोग यहाँ पे जानेंगे और सीखेंगे। साथ ही साथ उसको एग्जाम में अप्लाई करके वर्दी अब दूर नहीं, यानी कि सिलेक्शन हमें लेना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में कुछ और अमेजिंग और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स और टॉपिक्स के साथ। Thank you.